नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming। बहुत सारे लोगों ने कमेंट बॉक्स में कमेंट किया या हमसे पूछा फ़ोन से, ईमेल से कि सर आपका जो ऑडियो आता है आपकी वीडियो में बहुत क्लियर आता है, हम कौन सा माइक यूज़ करें, या अगर हम कोई शॉर्ट फिल्म बना रहे हैं या कोई डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं, कोई कॉर्पोरेट फिल्म बना रहे हैं तो किस तरह का माइक यूज़ करना चाहिए। माइक के बारे में कोई भी वीडियो अभी तक आप बनाए नहीं, प्लीज़ माइक के बारे में कुछ बताइए। चलिए आज मैं आपको एक टूर पर ले चलता हूं जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट माइक के बारे में बताऊंगा, उनके काम के बारे में बताऊंगा, वो किस रूप में यूज़ होते हैं और कौन सा माइक किस कैमरे पर यूज़ किया जा सकता है और कब किया जा सकता है उसके बारे में बताऊंगा, और कॉस्ट वाइज भी बताऊंगा कि किस माइक का कॉस्ट ज़्यादा है, आप अगर सस्ते में अगर अच्छा साउंड चाहते हैं तो उसके लिए क्या कर सकते हैं। सबसे पहले मैं बताऊँगा कि माइक कितने तरह के होते हैं। माइक के प्रकार को जानने से पहले आपको जानना होगा कि माइक काम कैसे करता है। देखिए, माइक ठीक उसी तरह से काम करता है जिस तरह से हमारे जो वोकल कॉर्ड है वो काम करता है। वोकल कॉर्ड में क्या होता है, कंपन होता है। जब हम बोलते हैं तो एक कंपन उसमें होता है, वाइब्रेशन होता है, और वही वाइब्रेशन आपको सुनाई पड़ता है आपके कान के पर्दे के जरिए, क्योंकि वो वाइब्रेशन जब आपके कान के पर्दे पर पड़ता है तो वो भी उस तरह से कंपन करता है जैसे हमारा वोकल कॉर्ड कर रहा है, और हमारे यहाँ से आवाज़ उत्पन्न होता है और आपके कानों तक वो सुनाई देता है। सेम उसी तरह से आपके यहाँ पर आपके वॉइस के जरिए या म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट के जरिए या किसी भी जगह से जो आवाज़ आती है उसका वाइब्रेशन को माइक्रोफोन का जो डायफ्राम होता है वो कैच करता है और उसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके वो स्पीकर को भेजता है, और स्पीकर का जो डायफ्राम है उसी तरह से हवा में कंपन करके वो साउंड को प्रोड्यूस करता है। ये एक इसका बेसिक है। अब है कि डायफ्राम कितने तरह का होता है या माइक्रोफोन कितने तरह से हम इलेक्ट्रिकल सिग्नल में जो वॉइस सिग्नल है, जो ये ऑडियो सिग्नल है, इसको इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कितने तरीके से कन्वर्ट कर सकता है। बेसिक तीन तरीके हैं। सबसे पहले आते हैं हम रिबन माइक्रोफोन में। रिबन माइक्रोफोन क्या होता है, दो मैग्नेट के बीच में एक एल्युमिनियम का रिबन रहता है जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को कन्वर्ट करता है। कैसे करता है? जब दो मैग्नेट यानी आप नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बीच में जब हम एक रिबन को, ये जो एल्युमिनियम का रिबन होता है उसके सामने कोई भी चीज़ बोलेंगे या कोई भी साउंड आता है तो वो वाइब्रेट करता है और वहाँ से वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करके वायर के जरिए आगे बढ़ाता है। ये एक बेसिक नॉलेज हम रिबन माइक्रोफोन का दे रहे हैं। सेम दूसरा होता है डायनामिक माइक्रोफोन। डायनामिक माइक्रोफोन में क्या होता है, मैग्नेट के चारों तरफ एक कॉयल लपेटा होता है, वो तांबे का कॉयल रहता है। सेम उसी तरह से बाइंडिंग होती है, जैसे फैन की बाइंडिंग होती है, जनरेटर की मोटर की बाइंडिंग होती है, इस तरह की जो बाइंडिंग होती है उस तरह की बाइंडिंग रहता है और उस बाइंडिंग को एक डायफ्राम से जुड़ा रहता है। जो डायफ्राम के सामने जो भी चीज़ आप वोकल या कोई भी आवाज़ आती है तो वो कॉयल जो है मैग्नेट के चारों तरफ जो लिपटा हुआ है वो हिलने लगता है, यानी वाइब्रेट करने लगता है, और उसके वाइब्रेशन से magnetic field automatically electrical signal में कन्वर्ट होके आगे बढ़ जाता है, यानी आपके ऑडियो को फिर से इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है डायनामिक माइक।
अब आते हैं थर्ड प्रकार। तीसरा प्रकार है कंडेंसर माइक्रोफोन। कंडेंसर माइक्रोफोन, जैसे कि आप जानते हैं कंडेंसर का काम क्या है, वो इलेक्ट्रिसिटी के रास्ते में उसकी कैपेसिटी को बढ़ाता घटाता है। यानी एक ऐसा कंडेंसर जिसका डायफ्राम के सामने कोई भी चीज़ बोलते हैं तो उसकी कैपेसिटी जो होता है, कंडेंसर की कैपेसिटी कम बेसी होती है, जिसके जरिए जो आप इलेक्ट्रिकल सिग्नल दे रहे हैं, यानी कंडेंसर माइक के लिए जरूरी है कोई ना कोई इलेक्ट्रिकल सिग्नल का होना या इलेक्ट्रिकल वोल्टेज का होना, यानी पावर उसको देना पड़ेगा और उस पावर में एक कंपन करता है कंडेंसर जो है, क्योंकि कंडेंसर का माइक्रोफोन के आगे एक डायफ्राम लगा रहता है, डायफ्राम के सामने जब साउंड आता है तो वो डायफ्राम हिलता है और उसकी कैपेसिटी कम और बेसी होती है, जिसके जरिए आप जो वोकल सिग्नल है यानी ऑडियो सिग्नल है उसको आप कन्वर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल सिग्नल में और वो आप ले जाते हैं स्पीकर में, आप जहां भी सुनना चाहें या रिकॉर्डिंग में जा ले जाते हैं, वीडियो के कैम, वीडियो कैमरा हो या डीएसएलआर कैमरा हो, किसी भी तरह के कैमरे के अंदर आप उसको रिकॉर्ड कर सकते हैं, क्योंकि तभी रिकॉर्ड हो पाएगा जब इलेक्ट्रिकल सिग्नल में होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकल सिग्नल को आजकल के डीएसएलआर कैमरा में उसको क्या करते हैं, डिजिटल कन्वर्ट कर देते हैं, यानी वन और ज़ीरो में कन्वर्ट करके उसको रिकॉर्ड करते हैं। अब कि कौन सा माइक आपके लिए अच्छा है, क्योंकि अब आपने जान लिया कि कितने तरह के माइक्रोफोन होते हैं और उनका काम करने का तरीका क्या होता है, यानी किस फंक्शन पर ये काम करते हैं। लेकिन उसके अलावा भी जब आप शूटिंग पर जाते हैं, रिकॉर्डिंग पर जाते हैं या किसी म्यूज़िक कंसर्ट में जाते हैं या ड्रामा में आपको कुछ रिकॉर्ड करना होता है, तो उनके लिए अलग-अलग तरीके के माइक्रोफोन होते हैं। वो चाहे डायनेमिक माइक्रोफोन हो, रिबन माइक्रोफोन हो या कंडेंसर माइक्रोफोन हो, लेकिन उनके प्रकार भी कुछ अलग होते हैं। जैसे एक होता है ओमनी डायरेक्शनल माइक, जो कि हर तरह के दिशा से, हर दिशा से आने वाले साउंड को कैच करता है। इसका यूज़ कहाँ करना पड़ता है? स्टेज पर करते हैं। यानी अगर आप चाहते हैं कि कोई स्टेज पर ड्रामा हो रहा है, वहाँ पर बीच में एक आपने ओमनी डायरेक्शनल माइक रख दिया, तो किसी भी साइड से कोई भी डायलॉग बोलेगा, कोई भी आवाज़ आ रही है, तो पूरी की पूरी आवाज़ आपको उस माइक्रोफोन के द्वारा कैच किया जाता है। इसका यूज़ बहुत बड़े पैमाने पर होता है, जहाँ पर भी इस तरह की चीज़ साउंड रिकॉर्ड करनी होती है जहाँ चारों तरफ से साउंड आ रही है और आपके पास इकलौता माइक्रोफोन होना चाहिए या एक ही माइक्रोफोन है, तो वहाँ ओमनी डायरेक्शनल माइक आप यूज़ कर सकते हैं। जो दूसरे तरह के यूज़ में आने वाले माइक्रोफोन है वो है close to lip mic. Singer के लिए इस तरह के माइक का यूज़ होता है जहां पर कि हम सिंगर के लिप के नज़दीक यानी हाथ में पकड़कर वो चेहरे के नज़दीक माइक्रोफोन को ला करके गाना गाता है और वो आवाज़ आपको बहुत अच्छा सुनाई देता है। उसके बगल के जो आ, कोई आ, सिंगर है या बगल में जो कोई म्यूजिशियन है, उनकी आवाज़ को वो माइक कैच नहीं करता है, वो सिर्फ उसी साउंड को कैच करता है जो उसके नज़दीक होता है। इसको क्लोज टू लिप माइक भी बोलते हैं। इसका यूज़ सिंगर कर सकते हैं, डबिंग के लिए हम कर सकते हैं, स्टूडियो में कर सकते हैं। और ये अक्सर डायनेमिक माइक होता है, लेकिन आजकल कंडेंसर माइक भी बहुत अच्छे अच्छे हो गए हैं स्टूडियो के लिए, जो आपको क्लोज टू लिप माइक का काम करते हैं।
नेक्स्ट होता है शॉटगन माइक। शॉटगन माइक क्या होता है? गन क्या है, जैसे गन जिस तरफ हम देख दिखा रहे हैं, जन गन का पॉइंट जिस तरफ है उधर ही गन की गोली जाती है। उसी तरह से जो शॉटगन माइक होता है, जिस तरफ उसका पॉइंट करते हैं उधर की आवाज़ को ही कैच करता है, और वो चाहे दूर ही क्यों ना हो, लेकिन अगल बगल की आवाज़ को कैच नहीं करता। वीडियो के लिए बहुत ज़रूरी है। आप कई ऐसे शॉटगन माइक है जो आप अपने डीएसएलआर कैमरे के ऊपर भी लगा सकते हैं और ले करके आप चलें, और कोई कोई भी आगे कुछ गा रहा हो, बोल रहा हो या व्लॉगिंग कर रहे हो तो उनका साउंड बहुत ही अच्छे क्वालिटी में रिकॉर्ड कर सकता है। इसमें क्या है कि आपको कोई भी अलग से लैपल माइक देने की ज़रूरत नहीं है, कॉलर माइक देने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी जगह पर, आप भीड़ में भी जा रहे हैं, जिस तरफ आपने कैमरे को दिशा दिया, जिस तरफ उसके गन के पॉइंट को आपने रखा, यानी शॉटगन माइक का पॉइंट आपने रखा, उधर की आवाज़ को वो क्लियर कट रिकॉर्ड करता है। तो ये आप लोग, कई लोगों ने पूछा था कि भाई कौन सा माइक लगाएं, तो इस तरह का माइक तभी लगाएं जहां पर आपके पास समय नहीं है कि आप किसी को अलग से माइक पकड़ा सकें या कॉलर में माइक लगा सकते हैं, पिनिंग कर सकें या कॉर्डलेस माइक का एक सिरा आप दे सकें। आप चलते हुए रिकॉर्ड कर रहे हैं और अच्छी रिकॉर्डिंग चाहिए तो डेफिनेटली ये शॉटगन माइक की ज़रूरत पड़ती है। शॉटगन माइक का ही एक अलग रूप होता है बूम माइक। बूम माइक क्या होता है, एक बूम रॉड के साथ जुड़ा रहता है और वो शॉटगन माइक ही होता है। तो उसका यूज़ वहाँ करते हैं जहाँ पर हम लोग फिल्म शूटिंग कर रहे हैं और रेफरेंस ऑडियो लेते हैं, यानी हमको रेफरेंस ऑडियो लेना है ताकि बाद में उस आवाज़ को सुन करके डबिंग कर सकें। तो उस परिस्थिति में हम शॉटगन माइक को बूम माइक की तरह यूज़ करते हैं। और अक्सर फिल्मों में आप देखे होंगे कि बूम माइक का यूज़ होता है और लोग आराम से अपना डायलॉग बोल रहे हैं और एक बंदा जो है बूम रॉड को लेकर के पकड़ा रहता है और उसकी आवाज़ को प्रॉपरली कैमरे द्वारा कैच किया जाता है। अब हम आते हैं लैपल माइक की तरफ। लैपल माइक को कॉलर माइक भी बोलते हैं क्योंकि कॉलर के पास लगाते हैं, जैसे हमने लगाया हुआ है। तो लैपल माइक दो तरह का होता है, एक वायर्ड होता है और एक कॉर्डलेस होता है। वैसे हर माइक कॉर्डलेस का आता है, जैसे हमने क्लोज टू लिप माइक बोले थे, वो डायनेमिक माइक वो भी कॉर्डलेस भी आता है, विथ वायर भी आता है। आजकल कॉर्डलेस ज़्यादा चलता है, लेकिन विथ वायर वाला जो माइक होता है उसमें मुझे लगता है कि उसकी क्वालिटी ज़्यादा बेटर हो सकती है, यानी उसका जो फ्रिक्वेंसी रेंज है बहुत अच्छा कैच करता है। क्योंकि कभी कभी क्या होता है, कितना भी अच्छा कॉर्डलेस माइक क्यों ना हो, अगर फ्रिक्वेंसी आउट हो गई या बैटरी थोड़ा सा भी लो हो गया तो कुछ कुछ फ्रिक्वेंसी वो कैच नहीं कर पाता है। इसलिए हम तो वायर माइक ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं। लेकिन जो लैपल माइक है वहाँ पर हमको कभी कई बार ऐसा होता है कि बीच में हमको वायर नहीं दिखाना है, यानी दूर से कोई कैरेक्टर चल के आ रहे हैं और उनकी आवाज़ को सिंक साउंड में रिकॉर्ड करना है, यानी उसकी आवाज़ को डबिंग नहीं करनी, तो वहाँ पर आप अच्छी क्वालिटी का आप माइक्रोफोन दीजिए उनको, और कॉर्डलेस माइक्रोफोन दीजिए, कॉर्डलेस लैपल माइक्रोफोन दीजिए। तो उसका दो सिरा होता है, यानी एक रिसीवर होता है और एक होता है माइक्रोफोन वाला पॉइंट। तो माइक्रोफोन वाला पॉइंट जो होता है वो ट्रांसमिट करता है, वो आप पॉकेट में रख सकते हैं, अंदर छिपा के रख सकते हैं, वो ट्रांसमीटर होता है। और दूसरा क्या होता है, रिसीवर होता है जो कैमरे के ऊपर लगा रहता है, वो उसकी साउंड को रिसीव करके आपके रिकॉर्डर को देता है, यानी कैमरे के रिकॉर्डर को देता है। तो यहाँ पर आप ले सकते हैं कॉर्डलेस लैपल माइक। और अगर आप कोई इंटरव्यू ले रहे हैं जहाँ बैठ के ले रहे हैं और आप वायर को छुपा सकते हैं तो आप वायर वाला लैपल माइक लीजिए, बहुत सस्ते मिलते हैं, बहुत सारी ढेर सारी कंपनियों के हैं। मैं अभी चार कंपनियों का नाम लूँगा जो लीड कर रहे हैं हमारे इंडस्ट्री में। एक है न्यूमैन, जो बहुत ही महंगे स्टूडियो माइक होते हैं, उसके बहुत और भी माइक निकले हैं लेकिन स्टूडियो माइक के लिए वो फेमस है। श्योर के माइक है, श्योर के बहुत सारे माइक हैं जो स्टेज परफॉर्मेंस के लिए बेस्ट माने जाते हैं। उसी तरह से रोड, रोड का माइक तो आजकल बहुत हिट हुआ है। वो रोड के माइक आप चाहे डीएसएलआर में लगाइए, चाहे शॉटगन के रूप में लगाइए, चाहे लैपल के रूप में लगाइए, बहुत अच्छा है। और एक माइक है सेनाइजर, सेनाइजर का लैपल माइक मुझे तो अच्छा लगता है। सेनाइजर के जो हैंड माइक है या क्लोज टू लिप माइक है, स्टूडियो माइक है, ये सब भी बहुत अच्छे आएंगे। तो आप कोई भी माइक ले सकते हैं। और ढेर सारे चाइनीज़ माइक हैं और, और भी बहुत सारे कंपनियों के माइक हैं, उनका यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपको जो बेसिक हमने अंतर बताए कि किस माइक का कहाँ यूज़ करना है, उसको ध्यान में रखकर अगर आप यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपको साउंड अच्छा मिलेगा। वैसे सस्ते में रिकॉर्ड करने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हो सकते हैं, जैसे कि आप, हमने बताया कि लैपल माइक सस्ते 800 से 1000 रुपए के बीच में भी मिलते हैं, आप अमेजोन वगैरह पर ट्राई करिए। मैं यहाँ पर कुछ माइक्स का जो हमको अच्छे लगते हैं उस माइक का लिंक दे रहे हैं, उन लिंक्स में जा कर के आप उन्हें परचेज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर किसी पर्टिकुलर नाम को मैं नहीं बताने जा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे माइक हैं और सभी माइक अच्छे हैं। आप उनके रेंज को चेक करिए, आप उनके बारे में जानिए और भी आप गूगल करिए तो आपको लगेगा कि किस रेंज के लिए है, वो डायनेमिक माइक है, रिबन माइक है या कंडेंसर माइक है। तो जो हमने बताया है उस आधार पर आप उसको चेक कर सकते हैं। आपको एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ कि एक जो जनरल हेडफोन होता है, हेडफोन भी एक बहुत अच्छा माइक होता है जो आपके मोबाइल के साथ मिलते हैं, वो बहुत अच्छा माइक्रोफोन का काम करता है, उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। आप इवन देन अपने जेब में मोबाइल को रख करके रिकॉर्ड कर लीजिए उसके साउंड रिकॉर्डिंग ऐप में जा करके, और उस ऐप पर जाके जो रिकॉर्ड किए हुए रिकॉर्डिंग है उसको अगर आप वीडियो के साथ मैच कराएंगे तो आपको लैपल की कॉर्डलेस लैपल माइक लगाने की ज़रूरत नहीं होगी और उसमें काफ़ी अच्छा साउंड मिल सकता है। जूम रिकॉर्डर जो होता है, जूम रिकॉर्डर के जरिए भी आप अच्छा रिकॉर्डिंग पा सकते हैं, डिजिटल रिकॉर्डिंग पा सकते हैं। और आपको पता होना चाहिए एक स्पीकर खुद में एक माइक है, एक स्पीकर को भी आप माइक की तरह यूज़ कर सकते हैं। हाँ, ये आप डीएसएलआर में नहीं लगा सकते हैं, लेकिन डायनेमिक माइक की तरह आप यूज़ कर सकते हैं अगर चाहें तो। तो बहुत सारी चीज़ें हैं और ये भी डिपेंड करता है कि जो वॉइस है वो कितने दूर से लिया जा रहा है और उसके गेन को कितना कंट्रोल किया जा रहा है। ये ध्यान रखिएगा कि माइनस सिक्स डी बी के आसपास का ही आप अपना कैमरे में सेटिंग करिए, येलो लाइन तक ही जाए, रेड तक नहीं जाना चाहिए, नहीं तो फटा हुआ आवाज़ होना होता है। तो इसका अगर ध्यान रखेंगे तो आप काफ़ी अच्छा रिकॉर्डिंग कर सकेंगे। और माइक्रोफोन के ऊपर अगर आपको कुछ और पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, इसके बारे में भी मैं निश्चित तौर पर और दूसरे वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए, इस वीडियो में आपने काफ़ी कुछ जान लिया होगा कि माइक का यूज़ कैसे किया जा सकता है और कौन सा माइक आपके काम के लिए उपयुक्त है। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसी तरह से कुछ जानकारी आपको लेकर दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।
Filmmaking is not a joke. Just making a normal YouTube video or making TikTok is not filmmaking.
IFTA online filmmaking course is very powerful and helpful for all filmmakers. Join it and turn dreams into reality.
You have to learn a lot of practical lessons. IFTA Online Filmmaking course is very practical and scientifically designed for making professional movies, serials, ad films, documentaries, short films, and all types of commercial audiovisual projects. Join now.